Champions Trophy को लेकर Pakistan का ड्रामा जारी है। Pakistan अपने जिद पर अड़ा है और भारत अपने जिद पर। कुछ नतीजा नहीं निकल पा रहा है। हालांकि अगर भारतीय टीम हाइब्रिड मॉडल की मांग करती है तब बात अलग होगी। Champions Trophy अगले साल फरवरी में खेली जाएगी और इसमें कुल आठ टीमें हिस्सा लेंगी। अब सवाल ये है कि India अगर Pakistan नहीं जाती है और Champions Trophy नहीं खेलती है तो फिर क्या Champions Trophy सिर्फ सात टीमों के साथ ही खेली जाएगी या फिर India की जगह वो आठवीं टीम कौन सी हो सकती है? इस बात का जवाब हम देंगे आपको इस वीडियो में। दरअसल भारतीय टीम पिछले साल ही Champions Trophy के लिए क्वालिफाई कर गई थी। वहीं Pakistan Cricket Board द्वारा ICC को भेजे गए प्रस्तावित शेड्यूल में भारत के सभी मैच लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में करवाए जाने हैं। मगर ऐसा कैसे हो सकता है कि भारत की जगह Champions Trophy में कोई और टीम आ जाए? चूंकि टीम India साल 2008 के बाद से Pakistan में कोई मैच खेलने नहीं गई है और 2025 Champions Trophy के लिए भी ऐसा होने की उम्मीद बहुत कम नज़र आ रही है। आपको बता दें कि PCB ये बात बिल्कुल साफ कर चुकी है कि Champions Trophy का आयोजन सिर्फ Pakistan में ही होगा। वहीं Pakistan Cricket Board किसी हाइब्रिड मॉडल के पक्ष में भी नहीं है। ऐसे में अगर भारतीय टीम Champions Trophy 2025 खेलने Pakistan नहीं जाती है तो उसकी जगह कौन सी टीम लेगी? ऐसी स्थिति में Sri Lanka को अगले साल होने वाले टूर्नामेंट की आठवीं टीम घोषित कर दिया जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि 2023 वनडे cricket वर्ल्ड कप में Sri Lanka नौवें स्थान पर रही थी। टॉप एट टीमों में से किसी एक के बाहर होने पर वर्ल्ड कप की पॉइंट्स टेबल के आधार पर Sri Lanka Champions Trophy में खेलने के लिए योग्य हो जाएगी। जब ICC की एनुअल मीटिंग हुई थी तो ये उम्मीद जताई जा रही थी कि Pakistan Cricket Board के चेयरमैन Mohsin Naqvi Champions Trophy की मेज़बानी को लेकर BCCI सचिव Jay Shah से बात कर सकते हैं, लेकिन इसको लेकर दोनों बोर्ड के बीच कोई भी बातचीत नहीं हुई थी। और बेसिकली आपको बता दें कि Pakistan एक तरीके से हार ही मान चुका है इस टॉपिक पर, क्योंकि Pakistan ने सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो ICC को सौंप दी है। रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब ये कि भारतीय टीम को Pakistan लाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी। PCB ने साफ साफ बोल दिया है कि अब अगर भारतीय टीम को Pakistan आना होगा तो वो ICC की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम इस मुद्दे पर आगे कुछ नहीं बोलेंगे। अब आगे फ्यूचर में ये देखने वाली बात होगी कि टीम India Pakistan जाकर Champions Trophy खेलती है या फिर नहीं, और अगर नहीं जाती है तो फिर हाइब्रिड मॉडल को अप्लाई किया जाता है या फिर नहीं। बाकी आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।